हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको टेंथ क्लास बायोलॉजी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कराने वाला हूँ, chapter life process, human digestive system. तो मैं इसको आपको पॉइंट टू पॉइंट समझाऊंगा विद डायग्राम। आप अच्छे से इसको समझ के एग्ज़ाम में इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं। इसकी पूरी वर्किंग या इससे रिलेटेड छोटे छोटे क्वेश्चन एग्ज़ाम में हमेशा आते हैं, तो मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको अच्छे से समझ में आ जाए एक एक पॉइंट। कुछ नई बातें भी पता चलेंगी आपको और कुछ एनसीईआरटी से रिलेटेड जो सब पॉसिबल है वो सब तो बताऊंगा ही। तो Human Digestive System का मतलब है कि हमारी बॉडी में कैसे डाइजेशन होता है, जो भी हम कुछ खाते हैं उसका। तो सबसे पहला जो पार्ट है Human Digestive System का वो है एलिमेंट्री कैनाल। एलिमेंट्री कैनाल क्या है? मतलब एक सिंपल लैंग्वेज में हम बोल सकते हैं कि एक पाइप है जिसके अंदर हमारा फूड जो जाता है, और ये क्या है, which run from mouth to anus is about nine metre long. करीब नाइन मीटर इसकी इसकी लेंथ होती है किसी भी एडल्ट पर्सन में। और माउथ से ये स्टार्ट हो जाता है, है ना, माउथ के पिछले हिस्से से स्टार्ट हो जाता है और नीचे एनस तक जाता है। मतलब पूरा जो पाइप है हमारी बॉडी के अंदर ये यहाँ से स्टार्ट होता है, ये ऐसे, ये सारा हमारा क्या बोलते हैं इसको, एलिमेंट्री कैनाल। तो एक एक करके सब डिस्कस करेंगे। तो जब भी हम कुछ खाते हैं तो सबसे पहले माउथ में क्या होता है, माउथ में टीथ होते हैं जो फूड को चूर्ण करते हैं, ब्रेक डाउन करते हैं। तो टीथ का काम हो गया break down of food food. इसके बाद माउथ में होती है salivary glands, secrete saliva. Salivary gland एक सब्सटेंस सिक्रेट करते हैं, इसे कहते हैं सैलिविया। हिंदी में इसको लार बोलते हैं, जैसे लार सिक्रेट होती है। तो which contain an enzyme salivary amylase. इसके अंदर एक एंजाइम होता है सैलिवरी अमाइलेज। इसके लिए तुम ये भी याद रख सकते हो, इसका नाम एक ये भी होता है टाइलिन। ये आपके एनसीईआरटी में नहीं है लेकिन याद रखना है, टाइलिन, है ना। जैसे पूछ लिया कि सैलिवरी अमाइलेज का जो एक और नेम है वो बताओ, तो क्या बताओगे आप, टाइलिन। इसको यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, P T Y L I N, ठीक है। अब ये एंजाइम क्या करता है, ब्रेक डाउन कार्बोहाइड्रेट जो स्टार्च होता है उसको शुगर में ब्रेक डाउन करता है, है ना। कभी आपने महसूस किया होगा जैसे हम रोटी खाते हैं तो अगर हम उसको बहुत अच्छे से बहुत देर तक हम उसको चबा के खाते हैं तो उसके अंदर सैलिविया मिक्स हो जाता है, जिससे शुगर बननी शुरू हो जाती है। तो हमें फूड जो है बहुत मीठा मीठा सा लगता है, है ना। और वैसे भी हमें अच्छे से चबा चबा के खाना चाहिए ताकि जो डाइजेशन है माउथ में जो स्टार्ट होता है वो प्रॉपर हो सके स्टार्च का शुगर में। इसके बाद जो फूड है वो हमारा कहाँ जाता है? ओसोफेगस में। ईसोफेगस, ईसोफेगस क्या है? मतलब फूड पाइप। ये जो है हमारा ये क्या है? ईसोफेगस, जिसे कहते हैं फूड पाइप। फूड पाइप के अंदर contraction and expansion, contraction and expansion मतलब फूड पाइप जो है लगातार हमारा सिकुड़ता रहता है और फैलता रहता है धीरे धीरे, जिसको बोलते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट। क्या बोलते हैं? पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट। ये हमारा यहाँ पे इसके अंदर होता है पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, ठीक है। इसके बाद फूड आता है स्टोमक में। यहाँ से पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट के बाद फूड, फूड यहाँ पे आता है स्टोमक में। स्टोमक के अंदर जो फूड है वो करीब तीन से चार घंटे तक रहता है, है ना, वहाँ पे अच्छे से वो मिक्स होता है। फिर उस फूड के अंदर जो स्टोमक की वाल है उसके अंदर से एक सब्सटेंस सिक्रेट होता है, गैस्ट्रिक जूस, है ना, क्या कहते हैं उसको? गैस्ट्रिक जूस। तो फूड के अंदर ये मिक्स होता है। यहाँ पे एक बात बता देते हैं आपको, जैसे हम कुछ खाते हैं तो उसके जस्ट बाद हम ऐसे बोलते हैं कि पानी नहीं पीना चाहिए। तो उसका रीज़न क्या होता है? क्योंकि जैसे हम पानी पीते हैं तो फूड के अंदर पानी मिक्स होने लगता है, तो गैस्ट्रिक जूस को प्रॉपर उसमें मिक्स होने में प्रॉब्लम आती है, वो अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो पाता। तो ये ध्यान रखना है हमेशा आपको। अब ये गैस्ट्रिक जूस है, इसमें क्या होता है, तीन सब्सटेंस होते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, पेप्सिन एक एंजाइम और म्यूकस। तो इसका हम डिस्कस करते हैं एक एक करके। जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है उसका क्या काम है? उसका काम है फूड को, उसको जो जूस है उसको एसिडिक बनाना, मतलब उसकी वजह से जूस जो एसिडिक होता है। और इसका एक काम ये भी है कि जो फूड के साथ हमारे कभी-कभी जर्म्स चले जाते हैं उनको ये किल करता है हमारा, है ना। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का काम है जर्म्स को किल करना और जूस को एसिडिक बनाना। अब ये एसिडिक क्यों बनाना पड़ा? क्योंकि जो एंजाइम पेप्सिन होता है वो क्या करता है, break down protein into smaller molecules. जो हमारे फूड में प्रोटीन होते हैं, पेप्सिन उसको स्मॉलर मॉलिक्यूल्स में ब्रेक डाउन करता है इन प्रेजेंस ऑफ HCl। तो यहाँ पे आपको ये बात याद रखनी है कि HCl का फंक्शन ये भी है कि वो पेप्सिन को एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करता है जिससे वो प्रॉपर काम कर सके। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड के दो फंक्शन हो गए, जर्म्स को किल करना और पेप्सिन को एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करना। अब म्यूकस का काम क्या है? अब देखो एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड तो एसिड एसिड ही होता है, एसिड हार्मफुल होता है ऐसा तो हमारी स्किन के लिए। तो हमारी स्टोमक की जो वाल है उसमें चारों यहाँ पे हर तरफ म्यूकस की एक लेयर बन जाती है जो कि स्टोमक की वाल को प्रोटेक्ट करती है HCl से, मतलब ज़्यादा HCl से प्रोटेक्ट करती है। अब कभी-कभी क्या होता है, इसके बावजूद HCl कुछ ज़्यादा ही हो जाता है बॉडी के अंदर, तो स्टोमक की जो वाल है उसमें स्मॉल इरोजन्स हो जाते हैं, मतलब कुछ घाव से हो जाते हैं, वाउंड हो जाते हैं inner lining of stomach due to the excess HCl, उसको बोलते हैं पेप्टिक अल्सर। तो ये जनरल बात है, आपको पता होना चाहिए। अल्सर किसे कहते हैं? स्टोमक की जो भीतरी वाल है इसके अंदर छोटे छोटे जो घाव हो जाते हैं उसको अल्सर बोलते हैं। और ये किस वजह से होते हैं? जब ज़्यादा एसिड प्रेजेंट हो जाता है हमारा, ठीक है। तो ये हमने स्टोमक का तक का सारा फंक्शन पढ़ लिया। अब आगे पढ़ते हैं हम, थोड़ा सा फिगर के बारे में देख लेते हैं। कुछ बातें बता रहा हूँ, जैसे पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट हो गया। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट टर्म है स्पिंचर मसल। ये कहाँ पे होती है? ये स्पिंचर मसल क्या पे होती है? जहाँ पे हमारा ये एग्जिस्टेंस ऑफ फूड, मतलब जहाँ से फूड निकलता है स्टोमक से, यहाँ पे एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर होती है, इसको क्या बोलते हैं? स्पिंचर मसल। बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। क्या फंक्शन है? Regulate the exist of food from stomach. Stomach से फूड के एग्जिस्टेंस को रेगुलेट करती है, मतलब फूड जो है धीरे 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 स्मॉल इंटेस्टाइन में आता है, है ना, एक तरीके से वाल्व का काम करती है, ठीक है। इसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन यहाँ से हमारी स्टार्ट हो गई स्टोमक के नीचे वाले पार्ट से। स्मॉल इंटेस्टाइन क्या होती है? यहाँ ये पाइप हो गया हमारा सारा, ये जो दिख रहा है मैं, ये यहाँ से लेके ये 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 सारा स्मॉल इंटेस्टाइन है। नैरो ट्यूब होती है, पतली पतली सी ट्यूब होती है, एनस तक जाती है, सॉरी एनस तक नहीं जाती। स्मॉल इंटेस्टाइन क्या है? Largest part of alimentary canal, 6.5 metre लंबी पाइप होती है, ये नैरो होती है। अब इसको हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। ये एनसीईआरटी में नहीं है लेकिन तुम्हें पता होना चाहिए कि इसके तीन पार्ट हैं। एक तो ये वाला पार्ट है जो स्पिंचर मसल से जस्ट आगे वाला है, इसको बोलते हैं ड्यूडेनम, ठीक है। इसके बाद कुछ हिस्सा इसका जो है वो मैं आपको यहाँ पे बता नहीं सकता, ना इतनी ज़रूरत है, बस ऐसे ही बता देते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं? जैजुनम। और जो जस्ट बिल्कुल आखिरी वाला हिस्सा होता है इसका, ये हमारा होता है इलियम। मतलब मोटा मोटा आप ये समझ सकते हो कि तीन पार्ट में इसको डिवाइड करते हैं। ऊपर वाला पार्ट जैजुनम, सॉरी ड्यूडेनम, फिर मिडिल में जो है जैजुनम, और इसका नीचे वाला हिस्सा क्या बोलते हैं? इलियम। स्पिंचर मसल समझ में आ गया, ड्यूडेनम और जैजुनम और इलियम। इसके बाद आते हैं हम यहाँ पे, जब फूड आता है हमारा, पहले ये बता देता हूँ चलो। इसके बाद है लार्ज लार्ज इंटेस्टाइन, ये ये लार्ज इंटेस्टाइन है, इसको कोलन बोलते हैं, कोलन।
तो स्मॉल इंटेस्टाइन समझ में आ गया होगा। और इसके बाद है हमारे पास क्या फंक्शन है इसका, एक मिनट ये थोड़ा सा कर लेते हैं। जब स्मॉल इंटेस्टाइन में फूड आता है, मतलब मतलब यहाँ पे, यहाँ पे फूड अब आता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है, तो स्मॉल इंटेस्टाइन में दो ग्लैंड्स हैं हमारे, लीवर और पैनक्रियाज। इन दोनों से जो सब्सटेंस सिक्रेट होता है वो इसके अंदर आता है। अब लीवर से क्या सिक्रेट होता है? लीवर से सिक्रेट होता है बाइल जूस। ऊपर से पढ़ लेते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में बता दिया था। It receive secretion of liver and pancreas. Liver और पैनक्रियाज से प्रोडक्ट लेता है, और ये बता दिया था ऊपर। लीवर क्या करता है? Secrete a bile, bile juice secrete करता है जो ग्रीन येलोइश लिक्विड होता है, गोल ब्लेडर के अंदर स्टोर होता है। सिंपल लैंग्वेज में हम हिंदी में इसको जो हमारी देसी भाषा में बोलते हैं पित्त। तो पित्त किस में होता है? गोल ब्लेडर, पित्त की थैली वर्ड सुना होगा सभी ने। तो गोल ब्लेडर के अंदर जो बाइल है हमारा वो स्टोर होता है, मतलब लीवर से सिक्रेट हुआ और ये गोल ब्लेडर के अंदर ये थैली जो होती है इसके अंदर बाइल हमारा सिक्रेट वो स्टोर हो जाता है। उसके बाद ये जो बाइल है ये बाइल डक्ट, मतलब ये जो बाइल डक्ट मतलब ये ऊपर की तरफ जो है ये ग्रीन कलर की जो है ये यहाँ पे ये बाइल डक्ट है। थोड़ा सा इधर कल की आ गया हमारा, इसको हटा देते हैं, ये यहाँ से कहेंगे, चलो ये बाइल डक्ट है हमारा। तो बाइल डक्ट मतलब एक पाइप हो गया जहाँ से ये बाइल जूस जो है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर आके मिक्स हो जाता है, यहाँ पे, यहाँ पे मिक्स हो गया। और उसी के साथ साथ पैनक्रियाज एक और इम्पोर्टेंट ग्लैंड है, इससे भी सिक्रेट होता है कुछ, वो भी आके यहाँ पे मिक्स हो जाता है। यानी बाइल डक्ट से बाइल जूस आके इसमें मिक्स होता है और पैनक्रियाटिक जूस इसमें आके मिक्स हो जाता है। अब इसका फंक्शन हम नीचे पढ़ लेते हैं, बाइल जूस और पैनक्रियाज का क्या फंक्शन है। तो लीवर से बाइल सिक्रेट होता है वो बता दिया। बाइल का काम क्या है, देखो इंपॉर्टेंट फंक्शन है सभी के ही। एल्केलाइन नेचर होता है, जैसे आप एसिड बेस चैप्टर में पढ़ेंगे, एच सी एल एसिडिक होता है, ये एल्केलाइन होता है, बेसिक नेचर। तो इसका काम क्या होता है, एक तो इसका काम होता है फैट्स को स्मॉल ग्लोबुल में कन्वर्ट करना। जो फैट्स होते हैं हमारी बॉडी में उनको छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड कर देता है, जिससे कि आगे एंजाइम उसका प्रॉपर डाइजेशन कर सकें। एक इसका दूसरा फंक्शन ये भी कि फूड को जो एसिडिक होता है स्टोमक से जाता है उसको बेसिक बना देता है, जिससे कि पैनक्रियाटिक अमाइलेज उस पर इजीली काम कर सके। जैसे ऊपर बताया था पेप्सिन एचसीएल की प्रेजेंस में अच्छा काम करता है, ऐसी पैनक्रियाटिक अमाइलेज जो पैनक्रियाज से सिक्रेट होता है वो एल्केलाइन नेचर का होता है, मतलब इसके साथ वो अच्छा काम करता है। ठीक है, तो बाइल जूस के फंक्शन समझ में आ गए होंगे, फैट्स को छोटे पार्ट में डिवाइड करना और फूड को एल्केलाइन बनाना। ठीक है, यहाँ पे एक बात और बता देते हैं, जैसे आपने सुना होगा स्टोन के बारे में, तो जो स्टोन कई बार गोल ब्लेडर में बन जाती है, वो सुना होगा ना, पित्त की थैली में पथरी होना, तो वो यही होता है इसके अंदर होना। तो लीवर तक का पोर्शन हमारा हो गया। इसके बाद पैनक्रियाज। पैनक्रियाज क्या है? पैनक्रियाज एक ग्लैंड होती है जो स्टोमक के जस्ट नीचे होती है। ये देखो यहाँ पे पैनक्रियाज स्टोमक के नीचे पत्ती सी जो बनी हुई है। इसके तीन प्रोडक्ट होते हैं। पैनक्रियाटिक अमाइलेज जो फूड में स्टार्च को ब्रेक डाउन करता है। अब आप देख रहे हो कि स्टार्च जो है माउथ में भी ब्रेक डाउन होता है, लेकिन यहाँ पे भी होता है, क्योंकि एक बारी में प्रॉपर डाइजेशन किसी भी चीज़ का नहीं होता। तो अगर हम खाने को जल्दी से निकल जाते हैं तो वहाँ पे डाइजेशन नहीं होता स्टार्च का, इस वजह से पैनक्रियाटिक अमाइलेज को ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। दूसरी चीज़ होती है लाइपेस। ये क्या करता है? फैट्स को इमल्सिफाइड करता है, है ना। देखो बाइल जूस का भी काम है फैट को इमल्सिफाइड करना, इसका भी फर्दर ये करता है, उसके बाद ये दोनों मिला के करते हैं। फैट्स जो ऑयली सब्सटेंस हम खाते हैं, ये सब जो उसमें जो फैट्स होते हैं उसको। और ट्रिप्सिन का काम होता है डाइजेशन ऑफ प्रोटीन, प्रोटीन को डाइजेस्ट करना। तो इस तरह से हमारी बॉडी के अंदर पैनक्रियाज और लीवर से ये स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रोडक्ट जाते हैं और ये फूड को डाइजेस्ट करते हैं। ज़्यादातर जो फूड का डाइजेशन है वो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर होता है। अब स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर और क्या होता है? जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसकी जो दीवारें हैं उनसे, वॉल से इंटेस्टिनल जूस सिक्रेट होता है। इंटेस्टिनल जूस जो फूड का कंप्लीट डाइजेशन करते हैं। प्रोटीन जो हमारा फूड में बचा होता है उसको अमीनो एसिड में कन्वर्ट करते हैं, कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में और फैट को फैटी एसिड्स में और ग्लिसरॉल में। यानी जो फूड के अंदर प्रोटीन होता है उसको अमीनो एसिड में कन्वर्ट कर देते हैं, कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में और फैट को फैटी एसिड्स में। आप सबको इतना ही पढ़ना है। अभी आगे अगर आप बायोलॉजी लोगे तो ये भी पढ़ेंगे कि अमीनो एसिड क्या होते हैं, उनका क्या काम है। ग्लूकोज, ग्लूकोज का तो सबको पता ही है, एनर्जी प्रोवाइड करना, फैट को ग्लिसरीन।
तो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर हमारा ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन है, ये वाला पोर्शन, इसके अंदर फूड का कंप्लीट डाइजेशन होता है, है ना। और ये बता दिया कैसे कैसे होता है। इसके अंदर पैनक्रियाज और लीवर से जो हमारे आते हैं प्रोडक्ट, उनके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन की वाल से इंटेस्टिनल जूस सिक्रेट होता है जो फूड का कंप्लीट डाइजेशन करता है। अब एक बात और इम्पोर्टेंट है, जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसके अंदर फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है। मतलब स्मॉल इंटेस्टाइन देखो अंदर से इस तरह की होती है ये, उसके अंदर इस तरह की फिंगर से निकली होती हैं ये, जिनको क्या बोलते हैं, विली, विलेज, है ना। विली का काम क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है। विली जो है increase the surface of absorption of food, मतलब फूड के लिए ज़्यादा एरिया प्रोवाइड। अब देखो मान लीजिए ये सारी चीज़ें ना होती तो फूड यहाँ पे आता तो फूड को केवल इतना एरिया मिलता है एब्जॉर्प्शन के लिए, मतलब फूड के जो प्रोडक्ट हैं ब्लड में जाते हैं उसके लिए इतना एरिया मिलता है। लेकिन इससे क्या एरिया बढ़ गया, फूड जो है इसके अंदर से जब एंटर होता है तो ज़्यादा से ज़्यादा फूड जो है ब्लड के अंदर एब्जॉर्ब हो जाता है। तो विलीज का काम है ज़्यादा से ज़्यादा एरिया प्रोवाइड करना फूड को, उसको स्मॉल इंटेस्टाइन की वाल को, ताकि फूड जो है अच्छे से एब्जॉर्ब हो सके। इसके बाद फूड आता है हमारा कोलन में, लार्ज इंटेस्टाइन। ये क्या है हमारा पोर्शन, ये वाला लार्ज इंटेस्टाइन है ना। लार्ज इंटेस्टाइन में जब फूड आता है, देखो इसको लार्ज, ये वैसे लेंथ में बड़ी नहीं होती लेकिन मोटी होती है ये, जबकि स्मॉल इंटेस्टाइन लेंथ में बड़ी होती है लेकिन वो नैरो होती है, ठीक है। तो स्मॉल लार्ज इंटेस्टाइन में क्या होता है, जो फूड बच जाता है, मतलब वेस्ट प्रोडक्ट जो होता है उसमें जो थोड़ा बहुत पानी होता है वो जो है एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। ज़्यादा विलीज होती हैं लार्ज इंटेस्टाइन में भी विलीज होती हैं इस तरह से, वो फूड को उसमें जो पानी होता है उसको एब्जॉर्ब कर लेती हैं। और उसके बाद जो rest of material remove from body through anus, उसके बाद जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो हमारी बॉडी से बाहर जाता है एनस के द्वारा, ठीक है। अब एनस के भी एंड पार्ट में एक मसल होती है यहाँ पे, ये जैसे उसमें ऊपर यहाँ पे होती है ये बताया था, ऐसे यहाँ पे, और इसको बोलते हैं एनल स्फिंक्टर, ठीक है। एनल स्फिंक्टर का क्या फंक्शन है, existence of weight waste material is regulated by it. जो वेस्ट मटेरियल है उसके एग्जिस्टेंस को ये रेगुलेट करती है हमारे, मतलब उसको, उसके एग्जिस्टेंस को रेगुलेट करती है। तो इस तरह से मैंने आपको Digestive System का डिटेल में बता दिया है। ये विलीज का आपको देखना है, स्मॉल इंटेस्टाइन अंदर से इस तरह की होती है। तो एक बार हम फिगर के हिसाब से इसको माइंड में बैठा लेते हैं और आपको भी इस तरह से ही करना चाहिए। देखो, जब हम कुछ खाते हैं तो सबसे पहले माउथ में जब फूड जाता है तो जो हमारे टीथ होते हैं वो फूड को चूर्ण करते हैं। फिर सैलिवरी ग्लैंड में एक एंजाइम होता है सैलिवरी अमाइलेज या ptyalin, P T Y L N, ptyalin enzyme, जो क्या करता है, स्टार्च को शुगर में कन्वर्ट कर देता है। तो फूड का थोड़ा सा डाइजेशन माउथ के अंदर हो गया। फिर फूड आता है हमारा ईसोफेगस में, जहाँ पे पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होता है। फूड धीरे धीरे नीचे आता है स्टोमक में। स्टोमक में फूड जो है तीन से चार घंटे रहता है और स्टोमक की जो वाल है उनसे गैस्ट्रिक जूस सिक्रेट होता है, जिसके फंक्शन हैं, तीन प्रोडक्ट होते हैं उसके, कौन कौन से, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, पेप्सिन और म्यूकस। तो उनके फंक्शन डिटेल में पढ़ लिए। उसके बाद स्फिंक्टर मसल, स्मॉल इंटेस्टाइन और स्टोमक को जो यहाँ पे जॉइंट होता है इसको स्फिंक्टर मसल बोलते हैं। ये फूड के एग्जिस्टेंस को रेगुलेट करता है। स्टोमक से फूड धीरे धीरे नीचे आता है। लीवर यहाँ पे लेफ्ट साइड पे होता है हमारे, मतलब राइट साइड पे, सॉरी। और लीवर के नीचे गोल ब्लेडर होती है, एक थैली जिसको पित्त की थैली बोलते हैं। लीवर से बाइल जूस सिक्रेट होता है जो गोल ब्लेडर में स्टोर होता है, और वो बाइल जूस बाइल डक्ट से स्मॉल इंटेस्टाइन में आता है। और पैनक्रियास से पैनक्रियाटिक जूस, ये दोनों आके इस फूड के अंदर मिलते हैं और फिर फूड को डाइजेस्ट करते हैं, वो हम नीचे बता चुके हैं। उसके बाद फूड नीचे आता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, उसके तीन पार्ट बताए थे, ड्यूडेनम, जेजुनम और इलियम। इनके फंक्शन वगैरह में पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो फूड नीचे आता है, फिर फूड का इसके अंदर कंप्लीट डाइजेशन हो जाता है, वो सब नीचे बता दिया आपको। कोलन क्या होता है, लार्ज इंटेस्टाइन, इसके अंदर वाटर एब्जॉर्ब हो जाता है सारा जितना भी होता है। फिर जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो हमारा नीचे वाले पार्ट में आ जाता है और एनएस के थ्रू पूरी बॉडी से बाहर हो जाता है, ठीक है। और ये हमारा इसको रेक्टम भी कहते हैं। और अपेंडिक्स इतना ज़रूरी नहीं है, वेस्ट वेस्टिजियल ऑर्गन है हमारी बॉडी में, अभी ये कोई काम का नहीं है, ठीक है। तो उम्मीद है सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके नोट्स बना कर आप इसको अच्छे से रिवाइज कर लेना, एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर आता है कुछ ना कुछ, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगा है तो ज़रूर मेरे को कमेंट करो, और इस चैप्टर की या नेक्स्ट चैप्टर की कोई भी इस तरह की आपको प्रॉब्लम हो, रेस्पिरेटरी सिस्टम या कुछ भी, तो मेरे को कमेंट्स में लिखो, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा, ठीक है। Thank you very much.